नमस्कार दोस्तों, Zaika Special में एक बार फिर से स्वागत है एक नई रेसिपी के साथ में। तो आज लेके आई हूँ मैं आप सब के लिए बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार एकदम chana dal aur mungfali ki barfi ki recipe, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही फटाफट बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पे एक कप chana dal लिया है, जिसे मीडियम फ्लेम पे हम इसे हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। बहुत देर तक इसे रोस्ट नहीं करना है, बस हल्की सी खुशबू आ जाए, बस इतना ही। मतलब एक तरह से इसे हमें गर्म करना है दाल को। और आधा कप यहाँ पे मूंगफली ली हूँ, जिसे इसे भी हमें रोस्ट करना है। और बस इसके हल्के से हाथों से आप मसल के देख लें, अगर इसके छिलके निकल रहे हैं तो यानी कि ये अच्छे से गर्म हो चुका है, यानी कि रोस्ट हो चुका है। और फिर हम इसे एकदम फाइन पेस्ट इसका तैयार करने वाले हैं दोनों के। तो इसके छिलके हमने नहीं निकाला है मूंगफली के, हमें इसी तरह से इसे साथ में पीसा है। आप चाहें तो मूंगफली के छिलके निकाल के पीस सकते हो। तो फाइन पाउडर हमने इसका तैयार कर लिया है और इसके छन्नी में डालकर और इसे हम छान लेंगे, ताकि जो गुठलियाँ या किसी तरह के लम्स रहें तो वो बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। और इस तरह इसी तरह से छान कर और जो बचे हुए हैं उसे भी हम फिर से मूंगफली को और chana dal को खड़े खड़े रह गए हैं कुछ, तो इसे भी डाल के फिर से हम दोबारा इसे मिक्सी ग्राइंडर में पीस के और छान कर पाउडर को हम तैयार कर लेंगे। और एकदम देख सकते हैं फाइन पाउडर बनके तैयार है और बहुत ही एकदम दानेदार बर्फ़ी बनके तैयार होने वाली है। तो दो चम्मच हमने देसी घी का इस्तेमाल किया है इसमें और इसे गर्म करके और जो हमने दाल और मूंगफली का पाउडर बना के रखा है उसे डालकर और इसमें घी में भून लेना है। तो एक मिनट के लिए बस आप इसे भून लें, तब जब तक कि ये अच्छे से घी में ये मिक्स ना हो जाए। तो थोड़ी देर के लिए हम इसे भूनना, बहुत देर तक भूनना नहीं, क्योंकि हमने पहले भी इसे रोस्ट करके इसमें इस्तेमाल किया है बर्फ़ी के लिए। तो ये बिल्कुल इस तरह से देख सकते हैं मिक्स हो गया, ये इसी तरह से हमें चाहिए। और हम अब चाशनी इसकी तैयार कर लेते हैं। तो एक कप हमने यहाँ पे चीनी डाला है पैन में और थोड़े से पानी को ऐड किया है ताकि चीनी अच्छे से घुल जाए। और चीनी को घुलने तक बस हमें इसे इसी तरह से चलाते रहना है और एक तार की हमें चिपचिपी सी चाशनी बस बना के तैयार करना है। और एक पिंच फूड कलर इस्तेमाल करी हूँ, रेड और ऑरेंज दोनों एक, तो इस तरह से फूड कलर को मैं डाली हूँ, दोनों एक पिंच का इस्तेमाल की हूँ। और बस ये देख सकते हैं उंगलियों की मदद से मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये बिल्कुल चाशनी तैयार हो गई है, एक चिपचिपी सी और एक तार की दिख रही है। तो ये चाशनी तैयार है और हमने जो पाउडर तैयार करके रखा है chana dal aur mungfali को हम इसमें डाल लेंगे उसके पाउडर को और डाल के इसे चला लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ी एक से दो मिनट के लिए हम इसे मिक्स करते हुए इसी तरह से मीडियम फ्लेम पे इसे चलाते हुए पकाना है। जब तक कि बैटर जो है वो ठीक ना हो जाए हमें तब तक इसे इसी तरह से चलाते हुए पकाना है। बहुत ही जल्दी जो बैटर है ना चाशनी में वो थिक होना शुरू हो जाता है, छोड़ना बिल्कुल नहीं है किसी तरह की गुठलियाँ या लम्स है तो उस तरह से चलाते चलाते में बहुत ही आसानी से वो मिक्स हो जाती है। और इस तरह से ये देख सकते हैं बिल्कुल हमें इसे ठंडा करके चलाते हुए ठंडा करना है। थोड़े से गुनगुने रहे तब थाली में इस तरह से हमने इसमें घी लगाकर और इस सारे बैटर को हमने इसमें डाल लेना है और केचला की मदद से इसे हम फैला लेंगे। तो आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो इस तरह से हमने इसे फैला लिया है और इसे ठंडा होने देंगे और फिर इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स मनपसंद उस, इसके ऊपर डालकर और हम इसे केचला की मदद से इस तरह से दबा लेंगे ताकि वो अच्छे से उसके साथ में बर्फ़ी के साथ में सेट हो जाए। और यहाँ पर ठंडा होने के बाद ये काफ़ी अच्छे से सूख चुका था, काफ़ी हद तक, मतलब आधा ये सूखा है और फिफ्टी परसेंट नहीं सूखा है ये। तो इस तरह से छुरी की मदद से हम इसमें कट लगा लेंगे ताकि इस तरह से ना बर्फ़ी की शेप में जब आप इसे काट के रखते हो तो वो और भी बहुत ही जल्दी अच्छे से वो सूख जाता है। तो फिर से हमने मतलब कि इसके वो सूखने के लिए रखेंगे हम। तो मतलब कि बहुत ही आराम से इसे सेट होने में कम से कम एक से दो घंटा आराम से लग जाता है। तो ये सेट हो चुका है और मेरे बच्चे ने कुछ उंगलियों की मदद से इसमें अपनी फिंगर इसमें डाली थी तो उसकी निशानी भी आ गई है, तो कोई बात नहीं, इससे इसके टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और इस तरह से करछी की मदद से देख सकते हैं कि मैं आपको बर्फ़ी निकाल के दिखा रही हूँ। बहुत ही एकदम माउथ मेल्टिंग बर्फ़ी इस तरह से chana dal aur mungfali ki barfi बन के तैयार होती है। तो तब तक के लिए इसे आप ट्राई कीजिएगा, बना के ज़रूर इसे देखिए कि आपको इसका टेस्ट कैसा लग रहा है और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। देख सकते हैं एक तोड़ के भी मैं दिखाई हूँ, तो ये बिल्कुल तैयार है, इसकी प्लेटिंग भी मैं कर ली हूँ। फिर से मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ में। Thank you, bye bye.